बिना उबाले, बिना प्याज टमाटर यूज़ किए ही आज चटपटे छोले तैयार करेंगे। आज की रेसिपी कुछ मिनटों में ही बनके तैयार हो जाएगी। ना ही हमें छोले उबालने हैं, ना ग्रेवी का झंझट। और बिना सोडा, इनो, ईस्ट का यूज़ किए ना गर्मा गर्म फुले फुले भटूरे भी तैयार करेंगे। तो चलिए रेसिपी देख लेते हैं। पहले डो तैयार कर लेते हैं। इसके लिए लिया है मैंने एक कप मैदा, एक चौथाई कप दही। मेक श्योर कि दही बहुत ज़्यादा खट्टी ना हो। थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करके इसका डो बना लेंगे। दही को अच्छे से मिक्स करेंगे और ज़रूरत पड़े तो थोड़ा सा पानी ऐड करके इसका टाइट डो बनाएंगे। बहुत ज़्यादा रनी डो मत बनाइएगा, वरना थोड़ी देर बाद ये रनी हो जाएगा। बिल्कुल इस तरीके से ही डो बनाना है और इसके ऊपर थोड़ा ऑयल या घी लगा के ढक के रेस्ट करने के लिए रख देंगे। जब तक हमारा डो रेस्ट कर रहा है, चलिए छोले तैयार कर लेते हैं। छोलों को मैंने रात भर भिगो के रख दिया था। आप पाँच से छः घंटे के लिए इसे भिगो के रख सकते हैं। ये अच्छे से भीग चुके हैं। इसे दबाने पर इस तरीके से छिलका अलग होने लगेगा।
अभी Pressure cooker में ले लिया है मैंने Musterd oil. मैं मोस्टली Musterd oil ही यूज़ करती हूँ, आप वेजिटेबल ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। ऑयल के गर्म होने के बाद इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच जीरा और कुछ खड़े मसाले, जो कि मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूँगी।
अब इसमें ऐड करेंगे मेरा फेवरेट हींग। हींग से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और ये डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छा होता है। अब इसमें ऐड करेंगे चॉप्ड Ginger. अगर आपको यहाँ गार्लिक ऐड करना है तो आप इसी टाइम ऐड कर दीजिए। Ginger के भुनने के बाद इसमें ऐड करेंगे मिर्च। मिर्च को बीच में से मैंने चीरा लगा दिया है। और अब ऐड करेंगे चने और इसे तुरंत चला लेंगे, जिससे कि हमारे मसाले और जीरा जले नहीं।
बहुत ज़्यादा नहीं भुनना है, बस थोड़ा सा चला देने के बाद इसमें ऐड कर लेंगे मसाले। एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, मिर्च आपको ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा ऐड कर सकते हैं, आधा चम्मच हल्दी। सारे मसाले आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अब मैं इसमें ऐड करूँगी अपना होममेड मसाला, जो सूखी सब्ज़ी में ही मैं यूज़ करती हूँ। इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पे मैं ऐड करूँगी पिंडी छोले मसाला। अगर आपके पास पिंडी छोले मसाला नहीं है तो आप कोई भी छोले मसाला इसमें ऐड कर सकते हैं। पिंडी छोले मसाला और उसकी रेसिपी भी मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। दो से तीन मिनट इसे रोस्ट कर लेंगे। मसाले अच्छे से भुन जाए, बस इतना ही रोस्ट करना है। अभी इसमें और भी मसाले ऐड करेंगे। इसमें ऐड करूँगी मैं थोड़ा सा Amchur powder. यहाँ पे मैंने बहुत थोड़ा Amchur powder यूज़ किया है क्योंकि पिंडी छोले मसाले में भी Amchur powder ऐड किया हुआ है, इसलिए मैंने यहाँ थोड़ा ऐड किया है। थोड़ा सा Black salt, White salt और घी ज़रूर डालिएगा। घी से इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अगर आप स्किप करना चाहें तो कर सकते हैं। अब इसमें ऐड करेंगे पानी। यहाँ पे मैंने एक कप पानी ऐड किया है। अगर आपको ग्रेवी ज़्यादा चाहिए तो आप डेढ़ कप पानी ऐड कर लीजिए। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे ढक्कन लगा के विसल आने तक कुक कर लीजिए। कम से कम सात से आठ विसल तक आपको इसे पकाना है, यानी मीडियम फ्लेम पे पंद्रह से बीस मिनट तक।
सात से आठ विसल आने के बाद मैंने फ्लेम बंद कर दिया था और कुकर ठंडा हो चुका है, इसे खोल के देख लेते हैं। देखिए बहुत ही बढ़िया छोले बनके तैयार हुए हैं, ये अच्छे से कुक हो चुके हैं। बढ़िया सा टेक्सचर देने के लिए मैंने एक साइड में थोड़े से छोले मैश कर लिए हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। देखिए बहुत ही बढ़िया चटपटे छोले तैयार हैं, वो भी मिनटों में। अभी ये रेसिपी कंप्लीट नहीं है, इसमें अपना मनपसंद हरा धनिया ऐड कर लीजिए और अच्छे से मिक्स करके सर्व कीजिए। छोले तैयार हैं, गर्मा गर्म भटूरे तैयार कर लेते हैं। डो को चेक कर लेंगे, ये साइज़ में बड़ा भी हो चुका है और फ्लफ़ी भी हो चुका है, यानी हमारा डो रेडी है। अब इसके छोटे-छोटे पेड़े बना लेंगे और इसमें ऑयल लगा के अपने मनपसंद शेप में बेल लीजिए, चाहे गोल चाहे ओवल। भटूरों को बेलते हुए बस एक बात का ध्यान रखिए, हल्के हाथ से इसे फैलाना है, बहुत ही फोर्स लगा के इसे मत फैलाइएगा, नहीं तो ये फट जाएंगे। और गर्मा गर्म तेल में इसे डाल दीजिए। तेल गर्म होना चाहिए, ठंडे तेल में मत डालिएगा, नहीं तो भटूरा अच्छे से फूलेगा नहीं। लीजिए, बिल्कुल सॉफ्ट और जालीदार भटूरे बनके तैयार हैं। इसमें ना ही हमने इनो का यूज़ किया है, ना यीस्ट, ना ही सोडा। सिर्फ दही के साथ सॉफ्ट और जालीदार भटूरे बना के तैयार कर सकते हैं। मिनटों में ये chole bhature तैयार भी हो जाएंगे। इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल को प्रेस ज़रूर कर दीजिएगा आने वाली और रेसिपीज़ के लिए। आप मुझे फेसबुक और instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। Thanks for watching my video.